हेलो दोस्तों, अगर आप भी यूपी बोर्ड एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपका रसायन विज्ञान का एग्ज़ाम होने वाला है और आप कक्षा बारहवीं के छात्र हैं तो आज मैं आपको रसायन विज्ञान का मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर कराऊंगा जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आपका जो है रसायन विज्ञान का मॉडल पेपर कुछ इस तरीके से रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको सत्तर मार्क्स में पूछे जाएंगे। ये मॉडल पेपर बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और साथ ही साथ लेटेस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है ऐड कराए गए हैं। तो आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप क्लास ट्वेल्थ में जाने वाले हैं तो आपकी नई सीरीज चालू कर दी गई है, न्यू बैच। आप जो है उस न्यू बैच को ज्वाइन कर लीजिए मात्र उनचास रुपये में। तो आपको जो है पहले छः मार्क्स का बहुविकल्पी प्रश्न दिया जाएगा, आपको चार ऑप्शन दिए जाएंगे, सभी का आंसर जो है देना रहेगा, एक एक मार्क्स के क्वेश्चन रहेंगे। यानी कि आपका खंड क के पहले में छः मार्क्स का बहुविकल्पी प्रश्न आएगा जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे पहला क्वेश्चन है, वह ठोस जो विद्युत चालक अध्यात्मवाद और तन्य होते हैं क्या कहलाते हैं? तो इसका जो है चार ऑप्शन दिया रहेगा, आपको किसी एक पे लगाना रहेगा। तो इसका आंसर है धात्विक ठोस कहलाते हैं। जैसे ख है दस प्रतिशत द्रव्यमान प्रतिशत वाले ग्लूकोज के 200 ग्राम विलयन में ग्लूकोज की मात्रा होगी, तो इसको आप जब जो है निकालेंगे तो शायद बीस दशमलव जीरो ग्राम इसका आंसर आएगा। जी हाँ दोस्तों, इसको आप एक बार रीचेक कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पर मैं पूरा सॉल्व कराऊंगा तो बहुत जो है समय हो जाएगा। यहाँ पर इस ग का आंसर होगा शून्य कोटि। क्षारक जो आरएनए में नहीं होता है तो आरएनए में यूरेसिल नहीं होता है, तो आप सभी लोग जानते हैं। तो इस तरीके से जो है आपका एग्जाम में पूछा जाता है बहुविकल्पी प्रश्न, तो आप इसे तैयार कर लीजिएगा क्योंकि इसमें आपको तीन लेटेस्ट क्वेश्चन ऐड कराए गए हैं और तीन बहुविकल्पी प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ऐड कराए गए हैं। तो ये छः इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर आपको जो है प्रीवियस ईयर और लेटेस्ट क्वेश्चन सभी को मिला के कराया जा रहा है। तो मैं आपको फिर से बता दूं, न्यू बैच स्टार्ट हो गया तो आप उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि वहाँ पर आपको जो है UP board exam class tenth twelfth eleventh ninth का जो है सबसे बेस्ट यहाँ पर जो है एजुकेशन दिया जाता है। यहाँ पर आपका जो है ग में रहेगा उत्तर दीजिए, जैसे किसी विलयन की चालकता तन्यता के साथ क्यों घटती है, आपको कारण बताना है। तो इस तरीके से आपका एग्जाम में क्वेश्चन आता है। आपको जो है दो क्वेश्चन दिए गए हैं यहाँ पर एक एक मार्क्स के, तो आपको जो है इन्हें सॉल्व कर लेना है। उत्तर नंबर घ जो प्रश्न है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के बारे में पूछा गया है। ये हर साल एग्जाम में आता है जो कि आपका दो मार्क्स का रहता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगातार ये एग्जाम में दोहराया जा रहा है। आपका जो है कारण सहित स्पष्ट कीजिए, इस तरीके के भी क्वेश्चन आते हैं। यहाँ पर आपको जो है दो मार्क्स के पूछे जाते हैं, जैसे ताप बढ़ने पर भौतिक अधिशोषण क्यों घटती है, इसके कारण बताने हैं। ये भी एक एक मार्क्स का जो है क्वेश्चन रहता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जाम में दो क्वेश्चन कारण पे आते हैं। आपको जो है क्वेश्चन पूछा रहेगा और वहाँ पर पूछा रहेगा ऐसा क्यों होता है क्यों नहीं होता है, तो आपको उनके कारण देने रहते हैं। तो ये जो है दो मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस तरीके से, तो आप इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको जो है मैं पूरा सॉल्व नहीं कराऊंगा, लेकिन आप सॉल्व कर लीजिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट है। फिर आपका आता है निम्नलिखित में विभेद कीजिए, ऐसे क्वेश्चन आपको तीन पूछे जाते हैं एग्जाम में। यहाँ पर मैंने छः ले जो है रखा है। छः में से तीन प्रीवियस ईयर हैं, तीन लेटेस्ट हैं, जो कि इंपॉर्टेंट है। एक एक मार्क्स का रहता है, यानी तीन मार्क्स का विभेद करने को आता है। जैसे प्रोटीन की द्वितीयक संरचना क्या है, पेप्टाइड बंध क्या है, मोनोसेकेराइड क्या है, द्रवरागी और द्रव विरोगी कोलाइड में अंतर क्या है। तो इस तरीके से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पेप्टाइड बंध और मोनोसेकेराइड तो हर साल पूछे जाते हैं। इस तरीके से आपके जो है यहाँ पर मैंने आठ दस कारण और विभेद बताए हैं, जो कि एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पाँच मार्क्स में आते हैं दोनों मिला के, इसको जरूर पढ़ लीजिएगा। परासरण एवं परासरण दाब से आप क्या समझते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चार मार्क्स का एग्जाम में पूछा जाता है, पिछले कई सालों से पूछा जा रहा है। और एक राउल्ट का नियम, ये भी हर साल एग्जाम में पूछा जाता है, चार मार्क्स यानी कि आठ मार्क्स का दो साल से लगातार पूछा जा रहा है। और राउल्ट का नियम छः साल से पूछा जा रहा है, तो आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है Class 12 Chemistry के। तो राउल्ट का नियम आप जरूर याद कर लीजिएगा। और परासरण दाब। फिर आपका जो है चार मार्क्स का था आई यू पी ए सी नाम, आपको यहाँ पर चार आई यू पी ए सी नाम दिए गए हैं, इन चारों में से किसी एक का जो है या फिर दो का जो है आपको याद कर लेना है और बाकी आपको अपनी बुक से याद करना है, क्योंकि यहाँ पर आपको एग्जाम्पल दिया गया है, क्योंकि आई यू पी ए सी नाम पूछे जाते हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर यहाँ पर आपको जो पाँच पाँच मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें आपको अथवा करके दो क्वेश्चन दिए रहेंगे और आपको पाँच मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऐड कराए गए हैं, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा। तो ऐसे ही आपकी जो है केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर बनता है।